सो हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप सभी। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं सैमसंग की तरफ से एक आने वाला फीचर जिसका नेम है Circle to Search. वैसे ये वाला फीचर है ना वो आपको सैमसंग के जो प्रीमियम स्मार्टफोन है उन्हीं के अंदर देखने को मिलता है, लेकिन आज की इस वीडियो में बात हम लोग ये करने वाले हैं कि Circle to Search वाले फीचर को आप लोग सैमसंग के किसी भी स्मार्टफोन के अंदर कैसे यूज कर सकते हो। वीडियो आपको पसंद आती है तो यार वीडियो को लाइक कर सकते हो। इस टाइप की वीडियो बनाने के लिए काफी ज्यादा मेहनत लगती है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना और आप लोग सैमसंग का टेलीग्राम चैनल है उसको भी ज्वाइन कर सकते हो। तो गाइस सैमसंग की तरफ से Galaxy Ai के जो फीचर्स हैं उनमें से सबसे बड़ा और सबसे हाइप वाला फीचर है ना वो है Galaxy Ai का। जैसे कि कोई भी पर्सन है उसके बारे में आपको सर्च करना है ना तो ज्यादा कुछ नहीं करना है, होम स्क्रीन पे प्रेस करके आपको एक सर्किल है वो यहाँ पर ड्रॉ कर देना है। तो इसके रिगार्डिंग जितनी भी जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको सारी ही मिल जाएगी गूगल के ऊपर। तो गाइज मैं आपको बताना चाहता हूँ ये जो Circle to Search वाला फीचर है ना वो सैमसंग का खुद का फीचर नहीं है, ये गूगल की तरफ से आने वाला एक फीचर है और इस फीचर को हम लोग पिछले कई टाइम से यूज कर रहे हैं, लेकिन अभी क्योंकि सैमसंग ने इसका एक थोड़ा नया वर्जन है, नया लेआउट है वो यहाँ पर लॉन्च कर दिया है। जैसे कि ये एक नई एनिमेशन, ये एक सर्किल ड्रॉ करने का मेथड प्रोसेस, ये हमको काफी अच्छी लगती है, लेकिन इसी का एक अल्टरनेटिव वर्जन है वो आप लोग यूज कर सकते हो। इसके लिए सिंपली आप लोगों को अपने फोन के अंदर प्ले स्टोर एप्लीकेशन है वो डाउनलोड कर लेनी है और यहाँ पर आपको लेंस है वो सर्च कर देना है। तो गूगल की तरफ से आने वाली गूगल लेंस की एप्लीकेशन है वो आपको मिल जाएगी। सिंपली आप लोगों को इसको अपने फोन के अंदर डाउनलोड कर लेना है। तो सैमसंग का मेरा ये जो स्मार्टफोन है इसके अंदर ऑलरेडी Circle to Search वाला फीचर है वो अभी चल रहा है, तो इसके अंदर तो मैं आपको ये वाली प्रोसेस है वो नहीं दिखा सकता हूँ। किसी भी एक एंड्रॉइड फोन को आप लोग ले सकते हो, इसके अंदर कोई भी एंड्रॉइड का फोन हो सकता है, चाहे वो सैमसंग का हो या फिर अदर ब्रांड का हो। तो उसके अंदर सेम आपको गूगल लेंस की एप्लीकेशन है उसको यहाँ पर डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद में सेटिंग एप्लीकेशन के अंदर जाके आपको एक ऑप्शन है उसको सिलेक्ट कर लेना है। अब सैमसंग फोन के अंदर ये वाली सेटिंग है वो आपको मिलेगी नेविगेशन गेस्चर बार के अंदर। आपको सिंपली डिस्प्ले वाले ऑप्शन के अंदर आ जाना है और सिंपली आपको यहाँ पर गेस्चर बार है उसको सिलेक्ट करना है। नीचे की तरफ आपको ऑप्शन मिलेगा डिफॉल्ट डिजिटल असिस्टेंट ऐप, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में गूगल का ये वाला जो ऑप्शन है वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट करके रखना है। अभी इस वाले फोन को मैं एक बार साइड में रख देता हूँ और सेम ये वाली सेटिंग है वो मैंने अपने इस वाले फोन के अंदर कर रखी है। तो जैसे कि हम लोग किसी एप्लीकेशन को ओपन करते हैं और अब हम लोग एक बार Circle to Search वाला फीचर है उसको यूज करते हैं, तो ऐसा लेआउट है ना वो आपको मिल जाता है, जबकि जो सैमसंग का लेआउट है ना वो थोड़ा सा यहाँ पर अलग था।
तो वैसे गाइस कोई ज़्यादा बड़ा डिफरेंस नहीं है, आप लोग देख सकते हो ये वाला फीचर है वो भी सेम उसी प्रकार से वर्क करता है, क्योंकि सैमसंग ने जो Galaxy Ai का Circle to Search वाला फीचर कॉपी किया है ना, वो गूगल का ही यहाँ पर वैसे एक फीचर है और सैमसंग ने उसको एक नया लुक है वो दे दिया है। और ये वाला फीचर ओनली गूगल के ऊपर वर्क नहीं करता है। जैसे कि मैंने यहाँ पर फोटो एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लिया है, किसी भी एक कार है उसको ओपन कर लिया है और अब हम लोग ये वाला फीचर है वो यहाँ पर करके देखते हैं। तो कार को वैसे इसने ऑटोमेटिकली यहाँ पर रिकॉग्नाइज कर लिया है और मैंने और थोड़ा इसका बड़ा कर दिया है, तो आप लोग देख सकते हो ये जो जीप है ना इसकी ब्रांड का नेम आ चुका है और सारी ही इंफॉर्मेशन है वो आपको मिल चुकी है, जैसे कि आपको Circle to Search वाले फीचर के अंदर मिलती है, क्योंकि वह फीचर है वो यहाँ पर सेम यही फीचर है। तो गाइस कैसी लगी आप लोगों को ये वीडियो बता सकते हो कमेंट सेक्शन के अंदर। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और आप लोग हमारा सैमसंग का टेलीग्राम चैनल है उसको ज्वाइन कर सकते हो। मैं मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।